हेलो एवरीवन, मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and GK e learning platform पर स्वागत करती हूँ। तो आज के क्लास में हम डील करने जा रहे हैं फूड सेफ्टी ऑफिसर के अंडर एक कॉमन टॉपिक जो आता है जिसका नाम है नेशनल एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक agriculture & GK एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल नहीं किया है तो this is the right time to install this application in your mobile from the Google Play Store. Okay, क्योंकि इस एप्लीकेशन में हमारा चैनल आपको प्रोवाइड करा रहा है वेरियस कोर्सेज जो कि आपके एग्रीकल्चर एग्जामिनेशन, एग्रीकल्चर जॉब के अंडर जितने भी कोर्सेज हैं वो अवेलेबल कराए जा रहे हैं। टेस्ट सीरीजेज है, study material for all those courses, free classes also, free quizzes, ICR e notes जो कि हेल्पफुल हो गए होगा ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स के लिए भी और also the students who are preparing for agricultural examinations. Syllabus upload किया जाएगा क्योंकि सिलेबस बहुत मैटर करता है। अगर सिलेबस क्लियर रहेगा तभी आप प्रॉपरली अपने एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करेंगे। तो सारे जितने भी अपकमिंग एग्रीकल्चर एग्जामिनेशंस है उन सभी का सिलेबस जो है वो भी यहाँ पे अपलोड किया जा रहा है। नए अपडेट्स रिगार्डिंग एग्जामिनेशंस जो जितने भी अपडेट्स ऑफिशियली अपलोड होते हैं वो सारे यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। यूट्यूब क्लासेस जो हमारी अपलोड होती है उसके भी नोट्स यहाँ पे आपको अवेलेबल है। So download this application in your Android phone. Moving further, अगर आपने agriculture & GK चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe this channel and also press the notification bell ताकि जब भी हमारे चैनल पे कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन ऑन टाइम आपको मिल सके। Okay, so subscribe our channel and also press the bell icon. Video start करने से पहले अगर आपने राजस्थान पीसीएस के अंडर फूड सेफ्टी ऑफिसर का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए अप्लाई किया है तो हमारा चैनल आपको प्रोवाइड करा रहा है एक कंप्लीट कोर्स। ठीक है, इस कंप्लीट कोर्स के कुछ फीचर्स हैं जो मैं आपको बता देती हूँ। इस कंप्लीट कोर्स के फीचर्स हैं फुल स्टडी मटेरियल जिसमें ई बुक्स है, Printable Ebooks है, क्वालिटी कंटेंट है जिसके अंदर, यानी कि इनफ ऑफ द रिसोर्सेज है जो कि आपके लिए सफिशिएंट होगा कि आप इस एग्जाम को अच्छी तरह से प्रिपेयर कर सकें। ठीक है, यूट्यूब क्लासेस है, उनके नोट्स भी अवेलेबल है इसी कोर्स के अंदर। क्वेश्चन बैंक आपको एक प्रोवाइड किया जाएगा, full length test series provide करी जाएगी। और ये सारे फीचर्स आपको सिर्फ 1500 यानी 1500 की कॉस्ट पे आपको अवेलेबल है। इतने कम कॉस्ट पे इतने सारे फीचर्स आपको अवेलेबल है, तो आप इस कोर्स में इनरोल हो सकते हैं। और इस कोर्स में इनरोल होने की जो लिंक है ना वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। अगर फर्दर आपको कोई और डाउट होता है या फिर कोई और क्वेरी है आपकी तो हमारा पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ठीक है, तो आप इस कोर्स में इनरोल कर सकते हैं और अपने प्रिपरेशन को और अच्छे से बूस्टअप कर सकते हैं। ठीक, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा टॉपिक जो है नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। तो पहला टॉपिक, पहला जो हमारा नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या है, वो है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स। तो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड क्या होता है, आपने ये मार्क देखा होगा, ये जो आप, आप लोगो देख रहे हैं, ये मार्क आपने बहुत सारे प्रोडक्ट्स पे देखे, देखा होगा, ठीक है। तो जनरली ये जो हमारा ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स होता है ना, ये हमारा एक नेशनल स्टैंडर्ड बॉडी है under the department of consumer affair, which is under ministry of consumer affair, food and public distribution of government of India. यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर ये एक स्टैंडर्डाइजिंग बॉडी है, यानी कि ये क्या करता है, आपके जो भी प्रोडक्ट्स हैं या उसके प्रोसेसेस हैं उनको ये स्टैंडर्डाइज करता है, ठीक है, और उसको मार्क करता है, यानी ग्रेड करता है और टेस्ट करता है, ठीक है, ताकि आपको जो भी प्रोडक्ट्स अवेलेबल हो वो अच्छे क्वालिटी में अवेलेबल कराया जाए, ठीक है। इससे क्या होता है कि इंडिया की जो इकोनॉमी है ना वो भी सही से बूस्ट होती है। अगर आपके, आपको सही प्रोडक्ट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, वही प्रोडक्ट्स हमें बाहर भी एक्सपोर्ट करने होंगे। So the bureau of Indian standards ये अश्योर करता है कि you get the correct और सही good quality products. Okay, bureau of Indian standard certification is the mean for providing third party guarantee of quality, safety and reliability of product to the customer. यानी रिलायबिलिटी यानी आप उस प्रोडक्ट पे भरोसा दिखा सकते हैं, ठीक है, आप भरोसा कर सकते हैं कि ये जो प्रोडक्ट हमें मिल रहा है या ये जो सर्विस हमें मिल रही है इस पे हम पूरी तरह से रिलायबल हो सकते हैं। उसकी क्वालिटी और उसकी सेफ्टी BIS यानी कि bureau of Indian standard certification जो है वो अश्योर करता है। BIS certification is voluntary in nature. However, the government of India has made BIS, BIS certification mandatory for certain products taking into consideration of public health. ठीक है, तो जो आपका जो ये जो BIS certification है इसको जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ प्रोडक्ट्स के लिए मैंडेटरी कर दिया, ठीक है, क्योंकि अभी अगर आप किसी में एडल्ट्रेशन देख रहे हैं, किसी भी प्रोडक्ट में आपको एडल्ट्रेशन देखने को मिल रहा है, तो वो अल्टीमेटली आपको आपके जो हेल्थ है उसके लिए हजार्डस है। इसीलिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो BIS certification है वो सर्टेन प्रोडक्ट्स के लिए मैंडेटरी कर दिया है। अब हम बात करेंगे इसके हेडक्वार्टर के बारे में। तो जो इसका हेडक्वार्टर है वो आपको पुराने दिल्ली में मानक भवन में मिल जाएगा, ठीक है, ये आपका हेडक्वार्टर है। इसका मोटो देखिए, आपने यहाँ पे देखा होगा, यहाँ पे जो इसका लो मोटो है वो लिखा हुआ है, यानी मोटो क्या है, मानक पथ प्रदर्शक, यानी मानक पथ प्रदर्शक इसका जो है मोटो है। अब पेरेंट स्टैट्यूटरी बॉडी कौन सी है, जो उसकी पेरेंट स्टैट्यूटरी बॉडी है वो आपकी है ministry of consumer affairs, food and public distribution.
देन आपकी जो एग्जीक्यूटिव है, आपके इसके स्टैट्यूटरी बॉडी की जो एग्जीक्यूटिव यानी जो हेड है वो कौन है, वो है प्रमोद कुमार तिवारी। ये एक आईएएस है, इन, अ, मतलब जो आपका बीआईएस है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, उसके जो डेप्यूटी जनरल है वो कौन है, वो है प्रमोद कुमार तिवारी, ठीक है। अब देखिए कि हमारे पास कौन-कौन से बीआईएस रजिस्ट्रेशन स्कीम्स है, यानी कि जो हमारा ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स है उसके अंदर कौन-कौन से स्कीम्स आपको अवेलेबल है। आईएसआई मार्क आपको अवेलेबल कराया जाता है फॉर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स, ठीक है। आईएसआई मार्क आप देखिए बहुत सारे अप्लायंसेस वगैरह होते हैं, उसमें आपको आईएसआई मार्क देखने को मिलेगा, ठीक है। Registration under simplified procedure for domestic manufacturers, यानी कि जो उनका जो रजिस्ट्रे, कोई भी चीज़ अगर आप मैन्युफैक्चर कर रहे हैं तो आपको उसको, उसके लिए एक लीगल रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, वो भी आपकी बीआईएस रजिस्ट्रेशन स्कीम के अंदर आती है। इको मार्क यानी कि जो प्रोडक्ट आपने बन, आप बना रहे हैं, जिस प्रोसेस से बना रहे हैं, वो क्या इकोलॉजिकली फ्रेंडली है या नहीं, वो भी इसके अंडर कंसिडर किया जाता है। फॉरेन मैन्युफैक्चरर सर्टिफिकेशन स्कीम ये भी इसके अंदर आ रहा है, और बीआईएस कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन स्कीम, ये सारे जो है ये type of BIS registration scheme है, ठीक है। बीआईएस के अंदर ये सारे स्कीम्स आपको देखने को मिलते हैं। जस्ट हम थोड़ी इसकी, अ, बीआईएस के बारे में यानी, अ, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स के बारे में हम थोड़ा सा अच्छे से, अ, बात कर, अ, थोड़ा और डिटेल्स में बात करते हैं। This organisation was formally the Indian Standard Institute यानी आईएसआई। पहले ये क्या था, बीआईएस होने से पहले ये सिर्फ, अ, आई, आईएसआई था, यानी आईएसआई था, उसके बाद इसमें कुछ और कन्वर्जन हुआ, फिर जाके कन्वर्ट होके ये बीआईएस में चेंज हुआ, ठीक है। Set up under the resolution of the Department of Industry and Supply dated 3rd September 1946. The ISI was registered under the Societies Registration Act 1860. A new Bureau of Indian Standard Act was notified on 22nd March, यानी कि जो आपका नया जो, अ, बीआईएस था, यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो न्यू एक्ट लॉन्च हुआ था, वो आपका नोटिफाई किया गया था 22nd मार्च 2016 में, and is brought into force, यानी कि ये लॉन्च मतलब ये आपको ये बना लिया गया था 22 मार्च, अ, 2016 में, लेकिन ये वर्क में यानी इनएक्ट कब हुआ था, यानी इन, अ, प्रोसेस कब हुआ था, तो ये हुआ था आपका 12 अक्टूबर 2017 में। The act establish the Bureau of Indian Standard as the national standard body of India. तो फाइनली जितने जो कन्वर्जन हुए वो, अ, आपको बीआईएस को क्या बना देते हैं, national standard body of India, अ, बनाता है, ठीक है।
As a national standard body it has 25 members, ठीक है। अब हमारा जो BIS है as a national standard body, क्योंकि तो सेंट्रल लेवल पे बात हो रही है, ठीक है, इसके अंदर फिर और मेंबर्स होंगे जो थ्रू आउट इंडिया वर्क कर रहे होंगे, तो जो 25 मेंबर्स इसके अंदर में, ठीक है, ड्रॉज फ्रॉम सेंट्रल और state governments, industry, scientific and research institution and consumer organisations. तो ये जो आपके जो 25 मेंबर्स है ना, वो डिफरेंट डिफरेंट इंडस्ट्रीज से, साइंटिफिक एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट से, कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन से आपके लिए गए हैं। Its head, its headquarter is are in Delhi, New Delhi, with regional office in eastern region of Kolkata, southern region of Chennai, western region of, uh, region of Mumbai, north, uh, northern region of at Chandigarh and central region at Delhi and 20 other branch offices. तो ये जो इसके जो रीजनल ऑफिसेज है वो आपके कोलकाता, चेन्नई, मुंबई और चंडीगढ़ में मिल जाएंगे, चंडीगढ़ और दिल्ली में मिल जाएंगे। और इनके जो अदर ब्रांच ऑफिसेज हैं, 20 अदर ब्रांच ऑफिसेज भी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारे का क्या, ये जो आपका जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है ये आपको हेल्प करता है ताकि आप अच्छे, आपको एक क्वालिटी प्रोडक्ट मिल सके, यानी कि standardise, certified and tested product आपको अवेलेबल हो सके। Next will talk about ICMR. ICMR का फुल फॉर्म यहाँ देख लीजिए क्या है, Indian Council of Medical Research. ICMR का फुल फॉर्म है Indian Council of Medical Research. अभी हमारे जो पेंडेमिक का पीरियड चल रहा था, बहुत सारे हमने देखे स्वाइन फ्लू एंड बहुत सारे जो डिजीजेस हमारे इंडिया में अकर हुए, तो उस टाइम पे बहुत ही चर्चे में रहा था ICMR, आपने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा। तो ICMR क्या है? ICMR हमारी है the apex body of India for the formulation, coordination and promotion of biomedical research, one of the oldest and largest medical research body in the world. यानी कि जितना भी आपका इंडिया में मेडिसिन्स, डिजीजेस या उनके प्रोसेसेस की जो रिसर्च होती है, जो पीएचडी कर रहे होते हैं doctors after the MD, the person who are pursuing the PhD, ये सारे अपना रिसर्च वर्क इसी के अंडर करते हैं, ठीक है, ICMR के अंडर ही कंडक्ट होता है। तो जितनी भी डिजीजेस, उनकी वैक्सीनेशन, उनकी जो भी आपकी जो मेडिसिन है, वो सारे सब चीज़ों का जो रिसर्च वर्क होता है वो आपका ICMR के अंडर में ही होता है, ठीक है। तो जनरली ये आपको हेल्थ, प्रॉपर हेल्थ बेनिफिट्स मिल सके, उसका भी जो आपका जो रेगुलेशन है ना वो इसके अंदर ही आता है, ठीक है। अब इसका देखिए फॉर्मेशन कब हुआ था, तो थोड़ी इसकी डिटेल्स जान लेते हैं कि फॉर्मेशन कब हुआ था, ठीक है। तो 1911 में ये IRFA यानी कि इंडियन रिसर्च फंड एसोसिएशन के तौर पे इसको इसकी शुरुआत IFRA के तौर पे हुई थी, लेकिन उसके बाद 1949 में इसका नाम चेंज कर दिया गया और नाम चेंज करके क्या कर दिया गया, Indian Council of Medical Research कर दिया गया, ठीक है।
और ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको लीड कर रही होती है, ठीक। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और जो इसके अब फिलहाल डायरेक्टर जनरल है वो राजीव बहल है, ठीक है। राजीव बहल जो है ये एक पीडियाट्रिशियन है, तो ये इसके अभी फिलहाल के डायरेक्टर जनरल है। तो इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि जिसके अंडर ये काम करता है, ये कौन से मिनिस्ट्री के अंदर काम करता है, तो वो आपकी हो जाएगी ministry of health and family welfare, ठीक है। Rest ICMR has made outstanding contribution as a knowledge generating agency, यानी कि knowledge generating agency and contributed in understanding various diseases। यानी देखिए नॉलेज जनरेटिंग एजेंसी का मतलब क्या है यहाँ पे आप समझिए कि जब भी हम अपने किसी हम किसी भी चीज़ में रिसर्च कर रहे होते हैं तो वो हम वो चीज़ें निकाल रहे कुछ नए चीज़ों के बारे में, यानी जो कुछ नए डाटाज हम कलेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। तो जब कुछ नए डाटा कलेक्ट करते हैं उससे हमारा क्या होता है, हमारा नॉलेज बढ़ता है ऑन डिफरेंट डिजीज, हमारे हेल्थ हैजार्ड्स के लिए या हमारी जो बॉडी सेफ्टी है उसके ऊपर जो आईसीएमआर क्या करता है, एक आउटस्टैंडिंग कॉन्ट्रीब्यूशन देता है, क्योंकि बहुत सारे जो सीनियर डॉक्टर्स होते हैं वो अपना रिसर्च वर्क यहीं पर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो and contributes in understanding various diseases, जैसे कि हमारा जो कि कुछ कुछ डिजीजेज जो इंडिया में नेशनल इंपॉर्टेंस रखती है, यानी कि इंडिया में बहुत सारे लोग उन बीमारियों से प्रभावित हुए थे, ठीक है। तो जैसे वो बीमारियां कौन कौन सी है, such as malaria, Japanese encephalitis, tuberculosis, AIDS, kala azar, filariasis, leprosy and poliomyelitis. यानी कि ये सारे आपके जो जो डिजीजेस है ना, ये इंडिया में बहुत ज़्यादा फैले थे और इससे बहुत ज़्यादा लोग प्रभावित हुए थे, ठीक है। तो इनके बारे में जो रिसर्च वर्क है या इनको आगे कैसे कंट्रोल किया जाए या इनके लिए परमानेंट वैक्सीनेशन कैसे क्रिएट की जाए, ये सारा जो रिसर्च वर्क है ना वो कहाँ किया गया था, वो आपके आईसीएमआर में ही किया गया था। अब हम बात करते हैं आईसीएआर के बारे में, ठीक है। तो आईसीएआर क्या है भैया, ये तो एग्रीकल्चर की तो हेड बॉडी है, ठीक है। तो Indian Council of Agriculture Research is the full form, ये इसका फुल फॉर्म है आईसीएआर का। The Indian Council of Agriculture Research is an autonomous organisation. Autonomous organisation यानी ये अपने आप को खुद ही डील कर रहा है, ये किसी के अंदर डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। Under the Department of Agriculture Research and Education DARE, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare, Government of India, ठीक है। तो इसका जो ये जो है वो कब स्टैब्लिश हुआ था, तो देखिए आईसीआर कब स्टैब्लिश हुआ था, तो आईसीआर स्टैब्लिश हुआ था 16 जुलाई 1929 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका है पूसा कैंपस न्यू दिल्ली में। और फिलहाल ही इसके डायरेक्टर जनरल चेंज हुए हैं, ठीक है। तो अभी के जो डायरेक्टर जनरल हैं वो है डॉक्टर हिमांशु पाठक, ठीक है। अभी 2022 में ही जो डायरेक्टर जनरल है वो चेंज हुए हैं। इसके पहले त्रिलोचन महापात्रा जी यहाँ के डायरेक्टर जनरल हुआ करते थे। जो पहले हमारे डायरेक्टर जनरल थे, यानी कि जब आईसीआर पहली बार लॉन्च हुआ था तो उस वक्त जो हमारे डायरेक्टर जनरल थे वो कौन थे? बेंजामिन पेरी पॉल, यानी कि बीपी पॉल, ठीक है। BP Paul was the first director general. अब हमारे जो आईसीआर के अंदर आता है, आईसीआर के अंदर आपके six ICAR sixty five ICAR institutes आपको देखने को मिलेंगे, 14 नेशनल रिसर्च सेंटर मिलेंगे, 6 नेशनल ब्यूरेक्स मिलेंगे, 13 डायरेक्टरेट्स या प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट्स आपको इसके अंडर काम कर इसके अंडर काम करते हैं। यानी आईसीआर आईसीआर जो आपका काउंसिल है उसके अंदर आपके इतने सारे जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो काम कर रहे होते हैं, ठीक है। अब इसकी हिस्ट्री जान लेते हैं, ठीक है, कि आईसीआर कैसे लॉन्च हुआ, क्योंकि देखिए एग्रीकल्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो आईसीआर की जो हेड बॉडी है उसका थोड़ा हिस्ट्री हमें हम जान लेते हैं। तो पहले तो देखिए कि आईसीआर पहले नहीं था, ठीक है। पहले क्या था? आईएआरआई था, ठीक है। आईएआरआई का मतलब क्या? इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। प्रॉपर ये पहले कहाँ था? पूसा में था, जो कि कहाँ है? बिहार में, ठीक है। ये 1905 यानी कि 1905 में इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो स्टार्ट किया गया था, ठीक है। और ये आपका पहले ना इंडियन इंडियन नहीं, इंडियन से पहले ये एम्पेरिकल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट बोला जाता था, लेकिन उसके बाद इसका नाम चेंज करके आपका इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कर दिया गया, ठीक है। This institute was well this institute was then known as agriculture research institute, यानी पहले वो एआरआई यानी कि एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम पे जाना जाता था, which have five functional department, यानी कि इसके अंदर तब पांच फंक्शनल डिपार्टमेंट हुआ करते थे। यानी जब 1905 में आपका आईएआरआई जब बिगन हुआ था तो इसको हम लोग एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट बोलते थे, ठीक है। और इसके अंदर पांच डिपार्टमेंट थे, ठीक है। क्या क्या थे? एग्रीकल्चर था, कैटल ब्रीडिंग था, chemistry, economy, economic botany and mycology, ठीक है, माइकोलॉजी, ये सारे डिपार्टमेंट इसके अंदर थे। बाद में 1907 में इसमें बैक्टीरियोलॉजी भी ऐड कर दिया गया था, ठीक है। The name of ARI was change to, अब जो एआरआई था उसको चेंज कर दिया गया empirical institute of agriculture research में 1911 में। Then in 1919 it was renamed as It was renamed as Empirical Institute of uh, Agriculture Research following a uh, devastating earthquake in 15 January 1935. The institute was shifted to uh, Delhi on 29th July 1936. Post independence, the institute has been re renamed as Agriculture Research uh, Indian agriculture research institute. यानी कि देखिए पहले क्या था, पहले आपका एआरआई था, ठीक है, यानी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट था, फिर उसका नाम चेंज करके क्या आपने रखा, उसका नाम चेंज किया, उसके बाद उसका नाम हो गया एम्पेरिकल एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। लेकिन तब हमारे जो इंडिया था, यानी 1905, 1911 तक, 1919 तक इंडिया आज़ाद नहीं था ना, तब तो ब्रिटिश का रूल चलता था, तो इसीलिए वो वर्ड जो इंडियन वर्ड नहीं था उस वक्त वो एम्पेरिकल वर्ड यूज़ किया जाता था, ठीक है। फिर जब इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया, यानी कि आफ्टर इंडिपेंडेंस आपका ये जो नाम है ना, ये एम्पेरिकल की जगह पे आपका नाम चेंज करके इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट कर दिया गया, ठीक है। The current institute is in Delhi. तो जो अब पहले वो बिहार में था, फिर बिहार में अर्थक्वेक हुआ, ठीक है, तो इसलिए अब वो आपका अर्थ और अर्थक्वेक होने की वजह से पूसा में जो ये बिल्डिंग थी वो पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी, तो इसको फिर दिल्ली में शिफ्ट कर दिया गया था, ठीक है। तो the current institute is in Delhi, financed and administrated by the Indian the Indian Council of Agriculture Research, यानी आईसीआर के थ्रू ही इसको फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाता है, ठीक है। जो आईएआरआई हमारा बना है इसको कौन सपोर्ट करता है फाइनेंशियली? आईसीएआर, यानी कि Indian Council of Agriculture Research. तो हमारे पहले प्रेसिडेंट थे ना, जो पहले प्रेसिडेंट थे आईएआरआई के, वो कौन थे? मोहम्मद हबीबुल्ला, ठीक है। अब उसके बाद in 1966 ICAR was reconstituted into full autonomous body. फिर वो 1966 में आपका फुल्ली ऑटोनॉमस बॉडी हो गया और उस वक्त आपके फर्स्ट डायरेक्टर जनरल जो थे वो आपके डॉक्टर बीपी पाल थे, जो मैंने आपको पहले भी बताया, ठीक है। अब देखिए कुछ माइलस्टोन्स है आपके आईसीआर के अंदर, यानी कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ जो आपकी अकर हुई जो कि एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल स्टेप्स हैं जो आपके आईसीआर के अंडर हुए थे। तो देखिए 1957 में, यानी पोस्ट इंडिपेंडेंस, यानी आज़ादी के बाद 1957 में initiation of all of the first all India coordinated research project on maize, यानी कि all India coordinated research project on maize, ये आपका पहली बार 1957 में आपका कंडक्ट हुआ था। 1958 में stated status of deemed university accord to IARI, यानी कि जो कुछ जो आईआर के आईएआरआई के अंदर आपकी डीम्ड यूनिवर्सिटी आईएआरआई को आप डीम्ड यूनिवर्सिटी कहने लग गए, ठीक है। उसके बाद 1960 में establishment of first state agriculture university on land grant pattern at Pantnagar, ठीक है। पंत पंतनगर में आपका जो लैंड ग्रांट ग्रांट पैटर्न होता है उसके बेस पे पहली स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश करी गई। 1966 में placement of different agricultural research institutes under under the purview of ICAR, ठीक है। तो बहुत सारे एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट्स आपके बनाए गए 1966 में। 1973 में आपका creation of department of agriculture research and education in the ministry of agriculture. जो आपका डी ए आर ई है ना, जिसके अंडर में आपका आई सी आर आता है, ठीक है, तो ये जो, ये जो है आपका कब क्रिएट हुआ था? 1973 में क्रिएट हुआ था, ठीक है। 1974 में आपका फर्स्ट कृषि विज्ञान केंद्र जो कि पुडुचेरी पौंडीचेरी में आपका जो है, जो आपका एक यूनियन टेरिटरी है, इसके अंडर पहला केवीके आपका खुला था, ठीक है, इन 1974। 1975 में establishment of agriculture research and agricultural scientist recruitment board, agriculture यानी एआरएस, जो एआरएस होता है ना, जब हम लोग एग्जाम दे रहे होते हैं, एग्रीकल्चर स्टूडेंट जो, जो जेआरएफ एसआरएफ का एग्जाम दे रहे होते हैं, जिसमें सीनियर रिसर्च फेलोज होते हैं और जूनियर रिसर्च फेलोज होते हैं, आपका पीएचडी करने वाले बच्चे एंड मास्टर्स करने वाले बच्चे, तो ये जो आपका इसका जो बोर्ड है उसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी 1975 में। 1979 में launching of lab to land programme and the national agriculture research project यानी एनएआरपी का जो फॉर्मेशन हुआ था वो 1979 में हुआ था। 1995 में आपका initiation of institutional institution like village link programme यानी कि इंस्टीट्यूशन विलेज लिंक प्रोग्राम का जो शुरुआत हुआ था वो कब हुआ था? 1995 में आपका institute institution village linked programme शुरू हुआ था। 1996 में आप देखिए establishment of national gene bank at New Delhi, New Delhi पे पहला नेशनल जीन बैंक जो है आपका इस्टेब्लिश हुआ था। 1989 में bestowed with the King Baudouin award in 1989 with for its valuable contribution in the ushering in the green revolution, यानी जो हमारा जो ग्रीन रेवोल्यूशन है ना उसमें आपका आपको ये जो अवार्ड है ये अवार्ड पहली बार अवार्ड ये लॉन्च किया गया था, यानी जो ग्रीन रेवोल्यूशन में हमने अच्छा प्रोडक्शन या अच्छा यील्ड क्रिएट किया था वो आपका 1989 में ये लॉन्च किया गया था। 1998 में आपका launching the national agriculture technology project यानी एनएटीपी का फॉर्मेशन जो है, जो एनएटीपी है हमारा नेशनल एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट, ये आपका 1998 में हुआ था, मतलब लॉन्च हुआ था। 2004 में again award King Baudouin award for research and development, ये जो अवार्ड है ना ये एग्रीकल्चर का एक बड़ा अवार्ड है, ठीक है, एग्रीकल्चर फील्ड में ये अवार्ड दिया जाता है for research and development made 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 under partnership in rice and wheat consortium, rice wheat consortium के लिए ये अवार्ड आपको 2004 में दिया गया था। 2005 में आपको national agriculture innovation project NAIP इसका लॉन्च हुआ था 2005 में। तो ये सारे जो इवेंट्स है ना ये बहुत बड़े माइलस्टोन है, बहुत ज़्यादा एक चेंज जो है वो आपके इंडियन एग्रीकल्चर सिस्टम के अंदर आया था। तो ये सारे जो आपके जितने भी फॉर्मेशन है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है।
अब हम अगला बात करते हैं, अगला क्या है, अगला हमारा जो नेशनल इंस्टीट्यूट है वो क्या है, काउंसिल फॉर सोशल वेलफेयर, ठीक है। तो काउंसिल ऑफ सोशल वेलफेयर का ये देखिए आप लोगो है, ठीक है, टू एरोज, एक इधर साइड से इधर साइड से दो एरो है, ठीक है। Indian council for social welfare, ठीक है, ये इसका लोगो है, ठीक है। The Indian Council for Social Welfare is a world wide voluntary sector network spread over 70 countries in the field of social welfare and policy. यानी कि ये जो आपका जो सोशल वेलफेयर काउंसिल है ना, ये आपका लगभग 70 कंट्रीज में, मतलब वर्ल्ड वाइड 70 कंट्रीज में ये फैला हुआ है, ठीक है। The Social Welfare Council has been established to make effective coordination, cooperation, mobilization and promotion of social organization and institution in order to run social activities in more organized way. अब देखिए सोशल वेलफेयर क्या होता है कि जैसे कि आपका जो चाइल्ड हेल्थ केयर है, वुमेन हेल्थ केयर है और चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स और बहुत सारे एनजीओ जो है, ये सारे चीज़ें रन कर रही है, यानी कि सोसाइटी के यानी सोशल पीपल का जो वेलफेयर है वो कैसे आप मेंटेन करेंगे, उसके लिए काउंसिल बनाई गई थी ताकि इसमें आप इफेक्टिवली अपना कोऑर्डिनेशन दे सके, यानी प्रॉपरली जो आपके जितने भी मिनिस्ट्रीज हैं वो कोऑर्डिनेट कर सके, अपना कोऑपरेशन करके एक अच्छा मतलब एक अच्छा सोशल एक्टिविटी रन हो सके जिससे लोगों का कुछ फ़ायदा हो सके, यानी कि लोगों का वेलफेयर हो सके, उनकी परिस्थिति में कुछ सुधार लाया जा सके, ठीक है। अब इसका स्टैब्लिशमेंट जो हुआ था वो 1954 में हुआ था। हेडक्वार्टर आप इसको, इसका हेडक्वार्टर आपको चेंबूर मुंबई में मिलेगा। और डॉक्टर दुर्गाबाई देशमुख जो थी ना, वो first founder chairperson of this Central Social Welfare Board की जो फर्स्ट चेयरपर्सन थी वो कौन थी, दुर्गाबाई देशमुख। अब हम बात करते हैं अपेडा की, ठीक है। अपेडा में क्या बात, अपेडा क्या है, अगर आप एग्रीकल्चर मार्केटिंग के बारे में जानते हो, एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स का पार्ट है, तो उसके अंदर जो भी प्रोड्यूस हम जनरेट करते हैं ना, प्रोड्यूस का मतलब क्या, जो भी fruits, vegetables, poultry, everything whatever you produce in agriculture, ठीक है, no matter it is plant और इट इज एनिमल प्रोडक्ट, जो भी प्रोड्यूस आप एग्रीकल्चर में ग्रो करते हैं उसका एक्सपोर्ट कैसे करें, वो आप वो कौन डील करता है, वो डील करता है अपेडा। तो अपेडा का ये देखिए लोगो है अपेडा का, ठीक है। और इसका जो फुल फॉर्म है वो है agriculture and processed food product export development authority, यानी कि एग्रीकल्चर का एग्रीकल्चर एंड प्रोसेस्ड जो फूड है उसको जो एक्सपोर्ट करने की डेवलपमेंट अथॉरिटी को हम क्या कहते हैं, अपेडा कहते हैं, ठीक है।
ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको इस्टेब्लिश किया था under the agriculture and processed food products export development authority act, यानी कि जो इसका ये जो अपेडा एक्ट 1985 के अंडर आपका अपेडा का फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। दिस फंक्शन, अब ये किसके अंडर काम करता है? ये it functions under the ministry of commerce and industry. Commerce and industry के अंदर आपका जो अपेडा है वो काम करता है। ऐसा नहीं कि ये एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के बारे में डील करता है तो ministry of agriculture and farmer welfare के अंडर काम करता होगा, नहीं, ये आपका ministry of commerce and industry के अंडर काम करता है। The authority has the headquarter in New Delhi, यानी कि जो अपेडा का आपको हेडक्वार्टर है वो कहाँ देखने को मिलेगा? वो न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। 13 फरवरी 1986 का में इसका फॉर्मेशन हुआ था, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। और इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो कौन है? Ministry of commerce and industry, government of India के अंडर। और इसके जो सीईओ हैं वो कौन है? डॉक्टर मधायन अंगामुथु, यानी कि जो मधायन अंगामुथु जो है वो एक आईएएस है, वो इसके जो सीईओ है, यानी अपेडा के सीईओ हैं ये। अब फंक्शंस देख लीजिए, अपेडा करता क्या है, ठीक है। पहले तो देखिए समझने की कोशिश कीजिए कि जो अपेडा का मेजर काम क्या है कि एग्रीकल्चर के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसको कैसे एक क्वालिटी, उसकी क्वालिटी कैसे मेंटेन रखी जाए, और जब हम क्वालिटी मेंटेन करेंगे तभी तो हम उसको फॉरेन में यानी कि इंडिया के बाहर उसको भेज सकेंगे, यानी एक्सपोर्ट कर सकेंगे, और तभी हमें जो फॉरेन करेंसी है, फॉरेन जो आपका प्रॉफिट है वो जनरेट होगा, ठीक है। अगर इंडिया से बाहर हम कुछ भी एक्सपोर्ट करते हैं तो वहाँ की जो करेंसी है वो हमारे इंडिया का क्या इकोनॉमी को बूस्ट करेगी, ठीक है। तो जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज है उसको बढ़ाने में अपेडा जो क्या करता है कि आप एक अच्छा प्रोडक्ट आप एक्सपोर्ट करें उसको ये अपेडा अश्योर करता है, ठीक है, ताकि आपकी एक इकोनॉमी बूस्ट हो सके। यहाँ देखिए कि क्या लिखा हुआ है, promotion of export oriented production and development of the scheduled products. In addition APEDA has entrusted with the responsibility to monitor the import of sugar, ठीक है। तो जो आपका जो अपेडा जो है वो एक्सपोर्ट ऑफ, जो सिर्फ एक्सपोर्ट के लिए नहीं बल्कि इंपोर्ट ऑफ शुगर के लिए भी एक रेस्पॉन्सिबिलिटी इसको ऐड कर दी। जो हम प्रोडक्ट्स बाहर भेज रहे हैं या निर्यात कर रहे हैं उसको तो हमें देखना ही है, ठीक है। लेकिन और यहाँ पे देखिए, और जो हम जो शुगर इंपोर्ट कर रहे हैं उसको उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी अपेडा के अंडर आती है। दूसरा आप देखिए, development of industry relating to the scheduled products for export by way of providing financial assistance or otherwise for undertaking survey and feasibilities feasibility studies participating through subsidiary schemes। यानी ये कुछ स्कीम्स आपकी लॉन्च करता है जिससे कि आप प्रोडक्ट्स को कैसे जो जो इंडस्ट्रीज है उसके अंदर कैसे डेवलपमेंट आए कि वो अपना जो एक्सपोर्ट है उसको और अच्छा कर सके, ठीक है। Registration of a person as exporter of the scheduled product and fixing of standards and specification for scheduled product for the purpose of export. यानी कि जो वो पर्सन है जो कि एक्सपोर्टर, यानी कि कोई एक पर्सन होगा ना जो एक एज अ एक्सपोर्टर आपका फंक्शन कर रहा होगा, तो उसकी रजिस्ट्रेशन का काम भी अपेडा करती है, ठीक है। Carry out inspection of meat and meat products in place where such products are kept in slaughter house, processing plant, storage premises etcetera for the for the purpose of ensuring the quality of the product. यानी कि क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट भी अश्योर करता है अपेडा। जैसे कि आपका देखिए अगर मीट वगैरह है वो स्लॉटर हाउस में रखा हुआ है तो कहीं उसका टेक्सचर या उसके अंदर कोई चीज़ स्मेल तो नहीं आ जा रही है, या फिर उसके अंदर आ, मतलब वो उसके अंदर proper protein content, fat content है या नहीं, वो ख़राब तो नहीं हो गया या डीके तो नहीं हो रहा, ये आपका मेंटेन करना, ठीक है। और वो कौन सी जगह पे रखा हुआ है, यानी स्टोरेज प्रेमाइसेस वो किस जगह रखा हुआ है उसको भी देखना, वहाँ का भी सैनिटाइजेशन और क्लीननेस का मॉनिटरिंग मॉनिटरिंग करना। तो ये क्या होता है, ये सारे काम सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स को बनाए रखने के लिए ये सारे काम जो है अपेडा करता है, ठीक है। Improving packing and marketing for the scheduled product outside India. अब जब हम इंडिया के बाहर कोई भी प्रोडक्ट भेज रहे हैं तो उसको बहुत ही अच्छी तरह से पैक करना होगा, ठीक है। उसकी जो पैकिंग होगी वो बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, पैकिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। और जो मार्केटिंग है, ठीक है, अब आप कैसे इंडिया से बाहर अगर आपको प्रोडक्ट देना है तो वो इतना इन्फ्लुएंशियल भी होना चाहिए कि बाहर के लोग उसमें इंटरेस्टेड हो उसको परचेज करने में, ठीक है। तो वो भी आपका अपेडा उसको देखता है। Training in various aspect of industries connected with the scheduled product. तो जो प्रोडक्ट्स आप बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हैं उसको उसके अंडर जो कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है, पैकिंग और क्वालिटी मेंटेनेंस का, उसका काम भी आपका अपेडा ही करता है, ठीक है। अब अपेडा के अंदर जो शेड्यूल्ड प्रोडक्ट, मैं इतने देर से scheduled product scheduled product product बोल रही थी, अब आपको लग रहा होगा कि क्या है scheduled product. The export promotion and development of the following scheduled product is the responsibility of APEDA. यानी कि जो हमारा जो शेड्यूल्ड प्रोडक्ट है ना, उसकी जो एक्सपोर्ट की रेस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसकी है, वो अपेडा की है, ठीक है। तो अब कौन से है हमारे शेड्यूल्ड प्रोडक्ट? तो हमारे शेड्यूल्ड प्रोडक्ट है fruits, vegetables and their products, यानी फ्रूट वेजिटेबल तो है और उनके उनको प्रोसेस करके जो प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं जैसे फ्रूट, जैम्स, पिकल्स, ये सारे भी, ठीक है। Meat and its products, poultry and its product, dairy products, confectioneries, biscuits and bakery products, honey, jaggery and sugar products, cocoa and its product, chocolates of all kind, ठीक है, alcoholic and non alcoholic beverages, cereals and cereal products, groundnut, groundnut, peanuts and walnuts, pickle papads and chutneys, guar gums, Floriculture and floriculture project products, herbal and medicinal plants. तो ये सारे जो हैं वो आपके शेड्यूल्ड प्रोडक्ट होते हैं जिसका एक्सपोर्ट करने की जो जिम्मेदारी होती है वो किसके ऊपर होती है, अपेडा के ऊपर होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका देखिए, नेक्स्ट, अ, क्या है, एक्सपोर्ट इंस्पेक्शन काउंसिल यानी EIC, ठीक है। अभी आपने अपेडा पढ़ा है और वो भी एक्सपोर्ट का काम करता है। यहाँ पे देखिए जो EIC है ना, वो तो उस, उसकी जिम्मेदारी क्या है कि वो उसकी क्वालिटी को मेंटेन करे, लेकिन जो EIC है वो आपका सर्टिफिकेशन बॉडी है, ठीक है। यानी कि जब अपेडा ने बताया कि भाई ये क्वालिटी प्रोडक्ट है, यानी कि ये इसका क्वालिटी सही है और सही, अ, प्रोडक्ट है, ये इसका स्टैंडर्डाइज्ड प्रोडक्ट है जो आप बाहर एक्सपोर्ट कर सकते हैं, तो जो EIS है ना, EIC है, जो EIC है वो आपको सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। It provide mandatory certificate for various food item namely fish and fisheries, fishery product, dairy product, honey, egg product, meat and meat products, poultry meat, animal casing, gelatin, ossein and crushed, uh, crushed bone and feed additives and pre-mixture, while other foods and non-food products are certified on voluntary basis, ठीक है। तो जनरली जो एक्सपोर्ट पे, जो जनरली जो एनिमल प्रोडक्ट्स है ना, जो मीट वाले प्रोडक्ट है, जो मीट और डेयरी वाले जो प्रोडक्ट्स हैं, वो उसका सर्टिफिकेशन जो है वो इसके अंदर किया जाता है। तो ये कब इस्टेब्लिश हुआ था, 1963 में ये इस्टेब्लिश हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है और श्री अमित यादव जो है वो एडिशनल सेक्रेटरी है। इसके जो चेयरमैन है वो है श्री अमित यादव, जो कि एडिशनल सेक्रेटरी हैं department of commerce in ministry of commerce and industry है, ठीक है। तो ये इनका एक और डेजिग्नेशन है, इनके पास दो डेजिग्नेशन है, वो ये इसके चेयरमैन तो हैं ही और इसके अलावा ये एडिशनल सेक्रेटरी भी हैं किसमें, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स में। अब देखिए अगर आपने, अ, अ, Himachal Pradesh food, food safety officer के लिए अप्लाई किया है तो आपके लिए हमारे चैनल ने लाया है एक कंप्लीट कोर्स जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है complete study material, previous year question paper, test series, question bank and quality content. Enough of the content हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि अश्योर करता है आपका selection in food safety officer. तो अगर आप Himachal Pradesh food safety officer के लिए प्र-, प्रिपेयर कर रहे हैं या आपने उस, उसको, उस फॉर्म को अप्लाई किया है तो आप हमारा ये कोर्स परचेज कर सकते हैं, इस कोर्स में एनरोल हो सकते हैं जिसकी प्राइस जस्ट 1300 है। इतने मिनिमल कॉस्ट पे एक बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, ठीक है। तो इस कोर्स में अगर आप एनरोल होना चाहते हैं तो इसकी लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। और अगर आपने हरियाणा फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए अप्लाई किया है तो इसके लिए भी सेम ही कोर्स है, सेम प्राइस पे आपको जो complete study material, previous year question paper, test series, question bank and quality content जो है आपको 1300 की कॉस्ट पे प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है। अगर आप किसी भी स्टेट की फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए जो मोस्ट सफिशिएंट कंटेंट जो कि आपकी सिलेक्शन अश्योर करता है वो हमारा चैनल आपको प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है। तो इसको इन कोर्स इन दोनों कोर्सेज में को इनरोल करने की जो आपकी लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और वहाँ पे हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, वो आप उसमें भी ज्वाइन हो सकते हैं अगर आपको कोई डाउट होता है तो। और रेस्ट हमारा जो पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर है वो भी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आपको कोई अगर पर्सनल क्वेरी है तो आप वहाँ उस पर कॉल कर सकते हैं, हमारे मैनेजमेंट आपको आपको रेस्पॉन्स करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगली अगला है हमारा क्या आ, अब नेशनल ऑर्गेनाइजेशन तो हमने डील कर लिया, अब हम क्या डील करने जा रहे हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ठीक है। अब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में क्या है, पहला तो है हमारा एफएओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का ये देखिए लोगो है, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या है कि अब Food and Agricultural Organization of the United Nation is an international organization that lead international effort to defeat hunger and improve nutrition and food security. अब देखिए जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन होता है ना, वो बहुत सारे ऐसे देश, जब आप आप बहुत सारे इंडेक्सेस निकलते हैं, हंगर इंडेक्स निकलता है, तो आपने देखा होगा कि जो कुछ स्टेट्स है, कुछ कंट्रीज है, वहाँ पे भुखमरी की यानी हंगर बहुत ज़्यादा ही है, क्योंकि वहाँ पे इतना अमाउंट ऑफ फूड या फिर इतना अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल नहीं है कि जो उनका उनका जो भूख है उसको भी मिटा सके। तो उससे ये जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है ये एश्योर करता है कि आपको क्या बोलते हैं, आपके जो कंट्री है उसमें फूड सेफ्टी रहे, यानी कि आपके पास भूखमरी की स्थिति ना उत्पन्न हो, ठीक है, आपके कंट्री में, तो वो इसको एश्योर करता है। अब अगर आप इसका मोटो देखेंगे तो इसमें दो वर्ड लिखे हुए हैं, क्या लिखा हुआ है, फियांत पेनिस। फियांत पेनिस का मतलब ये होता है let there be bread, let there be bread मतलब हर किसी के हाथ में एक रोटी हो, यानी सबके पास खाने के लिए रोटी हो, ये आपका मोटो है, ठीक है। तो ये फाउंडेड था, ये कब बना था, तो ये 16 अक्टूबर 1945 में बना था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका रोम इटली में है। इसकी जो डायरेक्टर जनरल, जो इसके डायरेक्टर जनरल है वो क्यो डोंग्यो है, ये एक चाइनीज़ है, तो ये आपके डायरेक्टर जनरल हैं किसके, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के। तो जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है वो 195 मेंबर्स का है, जिसमें से वन वन नाइन्टी फोर कंट्रीज है और एक आपका यूरोपियन यूनियन है, ठीक है। तो ये इतने सारे मेंबर्स आपके किसमें, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन में। ये सिर्फ एश्योर करता है कि कैसे आप देश का जो हंगर की प्रॉब्लम है वो आप मिटा सकें, उनको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर सकें और उनके पास इनफ ऑफ फूड हो ताकि वो अपने डेली बेसिस की जो रिक्वायरमेंट है, बॉडली रिक्वायरमेंट है, उसको अचीव कर सकें, ठीक है।
अब देखिए role and function of Food and Agricultural Organization. Food and Agriculture Organization is a global organization and it, uh, it, its function are listed as follows. इसकी कुछ फंक्शन है जो मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। Helping government and developing development agency coordinates their activities which are targeted to develop and improve agriculture, fishery, forestry and other water and land resources. ठीक है, देखिए अब आपको अगर खाना सबके पास पहुंचाना है तो आपको हर एक कंट्री में जाके, हर एक गवर्नमेंट या कंट्री में आपको जो आपका एग्रीकल्चर है, फिशरी है, फॉरेस्ट्री है और वाटर लैंड रिसोर्सेज है, इनके अंदर जो इम्प्रूवमेंट है यानी इनके अंदर कुछ डेवलपमेंट आना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि आपके यही सारे तो सोर्स है जहाँ से आपको खाना मिल रहा है। ठीक है, अगर आप वेजी, आप कार्निवोरस हैं यानी आप, आप अगर आप सिर्फ सीरियल्स पे डिपेंडेंट है तो आपको एग्रीकल्चर प्रोवाइड कर रहा है। अगर आप फिश, मीट या प्रोटीन इंटेक करना चाहते हैं तो वो आपको रेस्ट आपकी फिशरीज, फॉरेस्ट्री ये सबसे अवेलेबल कराई जाएगी। ठीक है, तो कैसे ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं जो कि आपको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करा रहे हैं, इनको, इनका, इनका डेवलपमेंट का जो काम है वो आपका फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन करता है। ठीक है, conducting research and providing technical assistance to various projects related to related to improving agriculture output and development. ठीक है, क्या आपका डिफरेंट रिसर्च जो है वो एफएओ के अंडर ही कंडक्ट कराया जाता है, जिससे कि आपका जो एग्रीकल्चरल आउटपुट है यानी कि जब आपका जो एग्रीकल्चर एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है वो ज़्यादा अच्छा हो सके, सफिशिएंट अमाउंट में, यानी एक अच्छी यील्ड आपको मिल सके जो कि सेटिस्फाई कर सके सभी पॉपुलेशन के हंगर को। ठीक है, conducting training and educational program and also collecting the analysis analyzing agriculture data to improve yield and production. ठीक है, आपका डाटा कलेक्शन किया जाता है कि पिछली बार कितना यील्ड हुआ था या कितना एरिया ऑफ लैंड यूटिलाइज होता है और क्या क्या आपने जो इक्विपमेंट्स हैं, इनपुट्स हैं वो अप्लाई किया। तो जो डाटा कलेक्शन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक रिसर्च के अंदर। ठीक है, उसी बेसिस पे आप अगला वाला जो अगला स्टेप है वो उसी बेस पे, उस पर ही आ, क्या बोलते हैं, निर्धारित होता है। ठीक है, पिछले बार आपने अगर इतनी यील्ड हुई है तो उससे ज़्यादा यील्ड हमें इस बार करनी है। ठीक है, The FAO also brings out a number of publication reports, some of which are The State of World, the Global Report on Food Crisis, the State of Food and Agriculture, the State of World Forest. ये कुछ आपके पब्लिकेशंस हैं, रिपोर्ट्स हैं जो आपके एफएओ ने निकाला है। एफएओ के अंदर जो रिसर्च होती है ना वो उसके थ्रू ही आपकी कुछ पब्लिकेशंस, कुछ रिपोर्ट्स आपके निकले होते हैं जिसका नाम यहाँ पे दिया हुआ है the State of the World, the Global Report on Food Crisis, the State of Food and Agriculture, the State of World's Forest. ये सारे आपके पब्लिकेशन है किसके अंडर, एफएओ के अंडर।
अब हम बात करने जा रहे हैं किसकी, अब हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है। अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन देखिए, जब भी भी कोई भी आपका जो मेडिसिन या फिर उसका कोई भी बीमारी या जो भी हेल्थ इश्यूज है या फिर हेल्थ सेफ्टी की बात होती है ना, तो उसका जो सबसे कोर यानी जो सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है वो डब्ल्यू एच ओ है। डब्ल्यू एच ओ ही बहुत जो चीज़ों को जो जैसे अभी कोरोना हुआ था तो कोरोना के जो वैक्सीनेशन है उनको अप्रूवल कौन दे रहा था, डब्ल्यू एच ओ दे रहा था, ठीक है। हर जगह जब भी कहीं पे भी कोई भी थ्रू आउट द वर्ल्ड अगर कहीं पे भी आपका जो हेल्थ क्राइसिस होती है यानी कुछ डिजीजेस फैलते हैं या तो उसका जो आपका उसको उसके बारे में जो रिसर्च है उसके बारे में जो एनालिसिस है वो आपके कहाँ पे होती है, वो आपके डब्ल्यू एच ओ के अंदर होती है। यानी ये हेड बॉडी है जो कि आपके डील करता है कि आपके थ्रू आउट द वर्ल्ड कैसे सबको प्रॉपर मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड कराई जाए। WHO works worldwide to promote health, keep the world safe and save serve the vulnerables. Our goal is to ensure that a billion more people have universal health coverage, to protect a billion more people from the health emergency and provide further billion people with better health and well-being. यानी कि जो डब्ल्यू एच ओ है ये आपको प्रोवाइड, मतलब ये थ्रू आउट द वर्ल्ड आपका जो हेल्थ सेफ्टी है उसको एश्योर करता है, ठीक है। तो सेवेंथ अप्रैल 1948 को ये फाउंड किया था, इस दिन ये इस्टेब्लिश हुआ था। इसका जो आपका हेडक्वार्टर है वो आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। और इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन ये किसके अंडर काम करता है, तो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर आपका डब्ल्यू एच ओ है, ठीक है। अब इस इनके जो डायरेक्टर हैं वो डॉक्टर टेड्रोस एडमॉन, ये नेक्स्ट क्या गेब्रेसस है, इसके जो डॉक्टर टेड्रोस एडनॉन एडहानोम जो आपके हैं डायरेक्टर जनरल हैं, ठीक है। इसके अंदर 94 मेंबर्स, 194 मेंबर्स हैं स्टेट में और 9150 कंट्रीज हैं, 6 रीजनल ऑफिसेज हैं। It began it began functioning on seventh April 1948, यानी 1948 सेवेंथ अप्रैल को जो आपका डब्ल्यू एच ओ है वो काम करना शुरू कर दिया था। A date now being celebrated as World Health Day, यानी इसी डेट को अब हम क्या वर्ल्ड हेल्थ डे के तौर पे मनाते हैं। नेक्स्ट हमारा है आईएसओ। आईएसओ क्या है? The ISO is the International Organisation for Standardization, ठीक है। अब पहले हमने बीआईएस पढ़ा था, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्डाइजेशन। अब यहाँ क्या है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन, यानी कि वो हमारे इंडिया के लिए था और ये इंटरनेशनल है, ठीक है। तो International Organisation for Standardization is an independent non governmental organisation that develops standards to ensure the Quality, safety and efficiency of products, services and system, ठीक है। तो यानी कि जो आपके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं या जो सर्विसेज आपको प्रोवाइड की जा रही है, जिसके जिस सोर्स सिस्टम आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, वो उसकी क्वालिटी जो है उसका उसको एक स्टैंडर्डाइजेशन यानी कि उसकी क्वालिटी चेक यानी कि उसको स्टैंडर्डाइजेशन, सर्टिफिकेशन, टेस्टिंग, ये सारा काम क्या कौन करता है, आईएसओ करता है। उसकी सेफ्टी यानी वो जो प्रोडक्ट्स या सर्विस आपको प्रोवाइड की जा रही है वो सेफ है या नहीं, एफिशिएंट है या नहीं, आप मतलब जो काम आप उसे लेना चाह रहे हैं उसके लिए वो एफिशिएंट है या नहीं, या उस उतना करने योग्य वो है या नहीं, ये भी जो चेक है वो आपका आई आईएसओ ही करता है, ठीक है। तो ये आपका ट्वेंटी थर्ड फरवरी 1947 को इसका फाउंड हुआ था, ये इस दिन इस्टेब्लिश हुआ था। इसका भी हेडक्वार्टर आपका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी जो प्रेसिडेंट है वो अल्रिका फ्रांके हैं, जो अल्रिका फ्रांके वो इनके प्रेसिडेंट है, ठीक है। International Organisation for Standardisation I S I S O certification establish credibility and trust within the consumers, यानी कि ये जो जब आपको आपके किसी भी प्रोडक्ट या किसी भी सर्विस पे आईएसओ का जो सर्टिफिकेशन मिल जाता है ना, तो वो आपको एक ट्रस्ट यानी एक भरोसा और एक क्रेडिबिलिटी उस पर आता है। क्रेडिबिलिटी का मतलब कि आप इस ये आ, आप आप इसमें पूरा का पूरी तरह भरोसा आ, कर सकते हैं इस पे, और ये आपके लिए उतना एफिशिएंट होगा, यानी आपको जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी रिक्वायरमेंट देने की इसके अंदर कैपेसिटी है, ठीक है। With in the consumers, consumer कौन होता है, वही जो उस प्रोडक्ट को ले रहा है या उस सर्विस को ले रहा है, ठीक है। Stakeholders and other business partners. The three official language of ISO are English, French and Russian, यानी तीन लैंग्वेजेस में आपका आईएसओ जो है वो वर्क करता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की। तो डब्ल्यूटीओ क्या है? डब्ल्यूटीओ है हमारा World Trade Organization. It is the international organisation dealing with the global rules of trade, ठीक है। जितना भी हमारा ट्रेड यानी कि बाइंग, सेलिंग, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, ये सारी चीज़ें जो होती है वो वर्ल्ड लेवल पे यानी ग्लोबल लेवल पे जो है ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ही डील किया जाता है। Its main function is to ensure the that trade flow is as smoothly, predictably and freely as possible. यानी कि जो आपका ट्रेड फ्लो यानी कि जो आपका एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट है, जितने भी बाइंग सेलिंग के काम है वो बहुत ही आसान तरीके से बिना किसी ट्रैफिक के या बिना किसी डिस्टर्बेंस या रेस्ट्रिक्शन के अश्योर किए जाएं, वो आपका क्या होता है, वो डब्ल्यूटीओ इसका का मेन काम यही होता है, ठीक है। तो अब ये देखिए इसका जो मेन पर्पस है क्या, reduction of traffic and other barriers to trade, यानी कि अगर कोई भी कंट्री अपने एक इंटरनेशनली अपने एक ट्रेड लिंकेज बना बनाना चाहती है तो वो आसानी से हो सके, इसका जो मॉनिटर, इसको मॉनिटर करने का काम जो है वो डब्ल्यूटीओ का है।
तो ये कब फाउंड होता है? It is founded on first January 1995, यानी कि 1995 को ये इस्टेब्लिश हुआ था। इसका स्विट्जरलैंड जो है आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी डायरेक्टर जो है वो नगोजी ओकोंजो है, ये इसकी डायरेक्टर जनरल है, ठीक है। The W T O currently has 164 countries as member in it, यानी कि इसके अंदर कितने कंट्रीज है? 164 कंट्रीज है जो आ, ए, आप आपस में लिंक है अपने ट्रेड करने के लिए, यानी 164 कंट्रीज डब्ल्यू टी ओ के अंडर आती हैं। So this was the class. Hope आपको सारे टॉपिक्स अच्छी तरह से समझ में आए होंगे। अगर आप आंध्र प्रदेश फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए हमारे एप्लीकेशन पे है एक कोर्स, ठीक है, जो जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है complete study material for paper 2, previous year question paper, test series, question bank, quality content, and this is also at the price of 1300 rupees. In 1300 rupees you are getting all this material which is sufficient for your selection if you are preparing for food safety officer examination. So you can enroll in this course, and to enroll in this course the link is provided in the description box. Okay. So thanks for watching. If you like the video, if you understood it and if you like the video, please do like and also share it with your friends. जो भी आपके फ्रेंड्स फूड सेफ्टी ऑफिसर के लिए प्रिपेयर करें उनके साथ शेयर भी कीजिए। एंड थैंक यू ऑल। अपना सबका ख्याल रखते रहिए।